तो हिमाचल के कर्मचारियों को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर का संदेश, आंदोलन की भाषा में नहीं मानी जाएगी बात, जो आंदोलन करेंगे उनकी बात नहीं मानी जाएगी, ये उनकी ओर से कहा गया। बड़ी खबर आपको हम बता दें, क्योंकि कर्मचारी अपनी मांगों को आंदोलन के जरिए बनवाने की मांग यहां पर और साथ ही रणनीति पर नजर आ रहे हैं। बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं, जो आंदोलन करेंगे उनकी बात नहीं मानी जाएगी। CM जयराम ठाकुर की ओर से ये साफ कर दिया गया है। जो सरकारी कर्मचारी नियमों के विरुद्ध आंदोलन करेंगे उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, हिमाचल के कर्मचारियों को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर का ये संदेश, क्या कुछ उन्होंने कहा ये आपको सुनाते हैं।
मेरा आप सबके माध्यम से जो आंदोलन के माध्यम से अपनी बात कहने की कोशिश कर रहे हैं, बड़ा साफ संदेश है। मेहरबानी करके जिसने अपनी बात कहनी है सहजता और सरलता से कह, कहें। आंदोलन की भाषा में कोई सोचेगा कि ज़बरदस्ती ही उनकी बात को मनाने की कोशिश करेंगे और उसको हम मानेंगे, ऐसा नहीं। जो आंदोलन करेंगे उनकी बात नहीं मानेंगे। और जो, जो सरकारी कर्मचारी इस प्रकार के आंदोलन करेंगे और नियमों के विरुद्ध करेंगे उनके खिलाफ कार्रवाई।
तो जो आंदोलन करेंगे उनकी बात नहीं मानी जाएगी, जो सरकारी कर्मचारी नियमों के विरुद्ध आंदोलन करेंगे उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। दो टूक कह दिया गया है CM जयराम ठाकुर की ओर से। ब्यूरो चीफ अरुण उनियाल एक बार फिर से इस खबर पर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अरुण जी, तो यहाँ पर सीएम जयराम ठाकुर की ये दो टूक कर्मचारियों को जो आंदोलन करने की बात कहते हैं, देखना ये होगा कि इस दो टूक का कितना असर पड़ता है उन कर्मचारियों की रणनीति पर।
देखिए दीपशिखा, आज के इस बजट सत्र के साथ कांग्रेस और भाजपा यानी सत्ता दल के भीतर के तलखी भरे तेवरों की बात तो हम पहले कर चुके हैं, लेकिन हिमाचल प्रदेश के लिए आज की सबसे बड़ी खबर अगर मानी जाएगी तो दो बड़ी खबरें हैं जो आज के दिन की हैं। और पहली खबर Old Pension बहाली के साथ जुड़े कर्मचारियों की है। ये Old Pension बहाली की मांग करने वाले कर्मचारी लगभग एक से डेढ़ लाख के करीब हिमाचल प्रदेश के भीतर बताए जा रहे हैं। जो संघ है इनका Old Pension बहाली का, उन्होंने आज मंडी, गृह जिला माना जाता है मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर का, वहीं से अपनी पदयात्रा शुरू की है। और नौ दिन यानी नवरात्रे हम कहते हैं, नौ दिन माता का जागरण करने की बात करते हैं। नौ दिन की ये यात्रा करने के बाद Shimla राजधानी तीन मार्च को पहुंचेंगे और यहां तकरीबन एक लाख कर्मचारियों, ये दावा किया जा रहा था संघ की तरफ से कि विधानसभा का घेराव करेंगे। सरकार इस बाबत में पहले से ही अभी हरकत में आती दिखाई दी है और जो पुख्ता सूत्रों की जानकारी Khabrain Abhi Tak को मिली है, पीटर हॉफ में चार बजे सरकार, सरकार के आला अधिकारी और पेंशन, Old Pension की बहाली के इन कर्मचारियों के कुछ नेताओं के साथ एक बैठक होने जा रही है। इस बैठक में क्या निकलेगा, इस बैठक में निकलने के बाद क्या ये यात्रा रुकेगी, क्या ये आ, सरकार का एक ऐसी पहल होगी जहां फैसला हो सकता है, क्योंकि Old Pension कर्मचारियों के इस संघ ने एक और दावा आज अपने WhatsApp Group में शेयर किया है, जिसमें यह दावा किया गया है कि राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बजट सत्र के दौरान यह ऐलान कर दिया है कि आने वाले वर्ष से Old Pension की बहाली राजस्थान के अंदर की जाएगी। कांग्रेस शासित राज्य है, यहाँ पर तमाम तरीके के जब सवाल इस Old Pension बहाली को लेकर हो रहे थे तो कांग्रेस के नेताओं के हिमाचल का कहना था कि Old Pension की बहाली होनी चाहिए, लेकिन कांग्रेस शासित राज्यों में ऐसा होता नहीं दिखाई दिया। आज उसी को आधार बनाकर एक दबाव बनाने की कवायद संघ की तरफ से सरकार के ऊपर की गई और असर सरकार का यह दिखाई दिया कि सरकार बातचीत के लिए उनको आज Shimla के पीटर हॉफ में मिलने वाली है। चार बजे ये मुकर्रर बैठक तय की गई है। देखना यह होगा इस बैठक का क्या निकलता है। और दूसरी बड़ी खबर दीपशिखा यह है कि आनंद शर्मा के कांग्रेस के एक बड़े आला नेता है, राज्यसभा के सदस्य हैं, मार्च में उनका टेन्योर खत्म होना है, वो हिमाचल में आए हैं और हिमाचल में आने के बाद उन्होंने अपना जो सांसद एमपी लैड फंड का जो है सामुदायिक फंड के लिए उसका एक उद्घाटन करने की मांग को लेकर उसका करने की दिशा के उससे आए हैं। लेकिन हिमाचल में उनकी एंट्री के बाद कांग्रेस की राजनीति की सुगबुगाहट बदल गई है। ये कहा जाने लगा है क्या आनंद शर्मा हिमाचल की राजनीति में बतौर मुख्यमंत्री वापसी करना चाहते हैं? क्या हिमाचल की राजनीति में जो पुराने चेहरे, जिन नेताओं की यहां पर बात हो रही थी, मुकेश अग्निहोत्री, सुखविंदर सिंह सुक्खू, रामलाल ठाकुर, आशा कुमारी, कौल सिंह ठाकुर, क्या इन चेहरों के अलावा भी एक बड़ा चेहरा आनंद शर्मा साबित हो सकते हैं जो कांग्रेस की राजनीति में आएंगे? तो ये तमाम तरह के दो बड़े सवालों की राजनीति आज हिमाचल के दिन की बड़ी खबरों के रूप में सामने आ रही है और चार बजे की बैठक के ऊपर हमारी सबकी नजर होगी कि सरकार आखिर इनकी बातचीत के बाद क्या फैसला होता है और ये यात्रा जो चली है क्या ये इसके बाद, इन फैसलों के बाद रुकने का नाम लेगी या तीन मार्च को एक से डेढ़ लाख जिस तरह का दावा किया गया है उसी तरह का घेराव विधानसभा का होता है।
जी
दीपशिखा।
जी अरुण, बने रहिए आप हमारे साथ। और इसी बीच दर्शकों को एक और बड़ी खबर बता रहे हैं हम। अनिल शर्मा पर CM जयराम ठाकुर ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। वो बीजेपी के विधायक हैं, अभी तक सरकार से कैसे सहयोग लिया जाए ये सोचना चाहिए। मंडी विधानसभा में हुए विकास कार्यों पर बोले, मंडी में कई विकास कार्य हो रहे हैं। क्या कुछ कहा CM जयराम ठाकुर ने, सुनिए।
और उसमें उनको समझना चाहिए वो भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं अभी तक भी, और उनको सरकार से सहयोग किस प्रकार से लिया जाना चाहिए, इस बात को लेकर के अगर वो काम करते, परिवार के लिए ही काम नहीं करते तो शायद और बेहतर होता। लेकिन उसके बावजूद उनके वहां पर एसडीएम का कोटली का ऑफिस किसने खोला है? उनके वहां पर जो डेवलपमेंट के जो प्रोजेक्ट सैकड़ों करोड़ रुपए के टूरिज्म के प्रोजेक्ट, मंडी में शिव धाम डेढ़ सौ करोड़ से ज्यादा का प्रोजेक्ट कौन किस कौन शुरू कर रहा है? मंडी में डिग्री कॉलेज, मंडी में डिग्री कॉलेज जो है वो लगभग तीस करोड़ की लागत से बन रहा है। वहां पर डिग्री कॉलेज की बिल्डिंग बन रही है तीस करोड़ की लागत से। मंडी में स्टेट यूनिवर्सिटी दी, वो उनको दिख नहीं रहा है, उसको जब मालूम नहीं पड़ रहा कि भी यूनिवर्सिटी भी मंडी में हो सकती, सोचा भी नहीं था उन लोगों ने। उनके विधानसभा क्षेत्र में कॉरपोरेशन वहां पर बना करके दी।
उसमें भी वो खिलाफत में काम करते रहे, लेकिन उसके बावजूद भी भारतीय जनता पार्टी की वहां पर कॉरपोरेशन बनी है। आने वाले समय में विधायक भी भाजपा।
ब्यूरो चीफ अरुण उनियाल हमारे साथ बने हुए हैं, तो सीधा अरुण के पास चलते हैं। अरुण, काफी तल्ख तेवर में यहाँ पर काफी तल्ख तेवर दिखाते नजर आए CM जयराम ठाकुर अनिल शर्मा पर।
देखिए दीपशिखा, जाहिर तौर पर मुख्यमंत्री के तल्ख तेवरों की एक साफ सी और एक बड़ी वजह है, और ये बड़ी वजह जो अनिल शर्मा हैं उनके साथ भाजपा की बढ़ती दूरी, मुख्यमंत्री जयराम की बढ़ती दूरी, ये दोनों एक बड़ी वजह जरूर हो सकती है। ये बिल्कुल पहले से तय माना जा रहा था कि अनिल शर्मा एक दबाव जयराम सरकार या भाजपा के ऊपर बना रहे थे।
जी।
और अब ये दूरियां इतनी बढ़ चुकी है कि कांग्रेस।
तो अरुण हमारे साथ बने हुए थे और शुक्रिया अरुण तमाम जानकारी को दर्शकों तक पहुंचाने के लिए। तो देखिए जिस तरीके से अनिल शर्मा के भी बयान निकलकर सामने आते हैं, कुल मिलाकर जो दूरियां इस समय देखी जा रही है, अब ऐसे में CM जयराम ठाकुर यहां पर अनिल शर्मा पर निशाना साधते नजर आए।